हेलो बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम है विनय और आप देख रहे हैं vinay ki pathshala. आज हम लोग इस वीडियो में कक्षा छः गणित इकाई नौ अभ्यास 9c को सॉल्व करेंगे। तो चलते हैं व्हाइट बोर्ड पर और शुरू करते हैं आज की क्लास। और सबसे पहले इसमें देख लेते हैं कि इस एक्सरसाइज से संबंधित मुख्य बिंदु क्या है। तो पिछले वीडियो में जैसा कि हमने देखा था कि दो रेखाएं और उसको एक तिर्यक रेखा काटे, उससे संबंधित संगत कोण, एकांतर कोण, अंतः कोण, बाह्य कोण, इसके बारे में जानकारी ली थी। अब हम इस एक्सरसाइज में आ गए, यानी ये पिछली एक्सरसाइज से संबंधित था, ये चित्र इस एक्सरसाइज से संबंधित है। और इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि दो समांतर रेखाओं और उनको एक तिर्यक रेखा काटे तो उनके द्वारा जो बने कोण हैं उनमें क्या संबंध है, कैसे कोण होंगे, क्या कुछ होगा, उसके बारे में जानेंगे। तो देखो पिछली एक्सरसाइज में ये दोनों रेखाएं जो थी वो कैसी भी हो सकती थी, तिरछी हो सकती थी या समांतर हो सकती थी और एक तिर्यक रेखा काटती थी। इसमें क्या है, ये दोनों रेखाएं कैसी हैं, समांतर हैं। P और Q समांतर रेखाएं हैं, ठीक है, और इनको एक तिर्यक रेखा काट रही है। तो हमने कोणों का नाम दे दिया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो इसमें जो है मुख्य तीन बिंदु आ जाते हैं। तो पहला ये है कि यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को काटती है तो उनके संगत कोण बराबर होते हैं। अब यहाँ पे देखो संगत कोण कौन होंगे, पिछले वीडियो में चर्चा की थी। एक का संगत पाँच, दो का संगत छः, चार का संगत आठ, तीन का संगत सात। तो आप लोग चित्र बना के नाप के भी देख सकते हैं, तुरंत आपको पता चल जाएगा। तो ये संगत कोण बराबर होंगे, यानी कोण एक बराबर होगा कोण पाँच के, इसी प्रकार कोण दो बराबर होगा कोण छः के, इसी प्रकार से कोण तीन बराबर होगा कोण सात के, और अंत में कोण चार जो है वो बराबर होगा कोण आठ के। ठीक है, तो ये तो नियम हो गया पहला। दूसरा नियम है कि यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को काटती है, यानी यही काम अगर होता है तो उनके एकांतर कोण बराबर होते हैं। एकांतर कोण क्या होते हैं, अंतः कोण होते हैं, और ये तीन पाँच और चार छः। तो यहाँ पे कोण तीन बराबर कोण पाँच और कोण चार बराबर कोण छः। ठीक है, तो ये अंतः कोण हो गए और ये बराबर होते हैं। ठीक है, अब एक नियम और इसमें से निकल के आता है कि यदि तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को काटती है, यानी यही चित्र दो समांतर रेखाएं एक तिर्यक रेखा काटे, तो एक ओर के अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। अब देखो एक ओर के अंतः कोण, ये तिर्यक रेखा के इस ओर के अंतः कोण कौन से हैं, चार और पाँच, और इस ओर के अंतः कोण है तीन और छः। तो चार धन कोण पाँच बराबर 180 अंश, उसी प्रकार से उसी प्रकार से कोण तीन धन कोण छः बराबर 180 अंश, यानी 180 अंश का मतलब संपूरक कोण।
यानी कोण तीन और कोण छः आपस में संपूरक होंगे, उसी प्रकार कोण चार और कोण पाँच आपस में संपूरक होंगे, ठीक है। तो ये तीन नियम हैं और यहाँ पे इन तीनों को मिला के एक नियम बनता है, वो ये है कि अगर ये तीनों नियम मान लो हमें दिया जाए कि संगत कोण बराबर हैं, एकांतर कोण बराबर हैं और अंतः कोण जो हैं तिर्यक रेखा के एक ओर के, उनका योगफल 180 अंश है, इसका मतलब ये दोनों रेखाएं कैसी होंगी, समांतर होंगी। वहीं दूसरी तरफ अगर हमसे कह दिया जाए कि रेखाएं समांतर हैं, इसका मतलब बिल्कुल निश्चित है कि ये तीनों नियम जो है हमारे फॉलो होंगे, ठीक है। तो ये तीनों नियम हमने पढ़ लिए और इसके बाद अगर हमसे ये कह रहा है अगर हमसे ये कह रहा है कि एकांतर कोण बराबर है, संगत कोण बराबर है और तिर्यक रेखा के एक ओर के अंतः कोणों का योगफल 180 अंश है, इसका मतलब चित्र को बिना देखे हम कह सकते हैं कि ये जो दोनों रेखाएं हैं ये आपस में समांतर होंगी। वहीं दूसरी तरफ अगर हमसे कह दे कि ये दोनों रेखाएं समांतर हैं, एक तिर्यक रेखा काट रही है, तो हमें फिर कोण नापने की आवश्यकता नहीं है, हम बिना देखे कह देंगे कि इनके एकांतर कोण बराबर होंगे, इनके संगत कोण बराबर होंगे और तिर्यक रेखा के एक ओर के अंतः कोणों का योग जो है वो संपूरक कोण होगा, यानी 180 अंश होगा। तो अब इसी से संबंधित कुछ प्रश्न देख लेते हैं जो कि इस exercise 9c में दिए गए हैं। तो चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। तो बच्चों यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न दिया गया है कि निम्नांकित चित्रों में दो रेखाओं L और M को एक तिर्यक रेखा T काटती है, कुछ कोणों के माप लिखे गए हैं, बताइए कि क्या L और M समांतर है, यदि है तो इसका कारण दीजिए और यदि नहीं है तो उसका भी कारण दीजिए। तो यहाँ पे देखो बारी बारी से हम लोग एक एक चित्र देखते हैं। तो पहले चित्र में देखो ये दो रेखाएं हैं और ये एक तिरछी रेखा काट रही है, तो हमें ये देखना है कि वो जो तीन नियम बताए थे, एकांतर कोण बराबर हो या संगत कोण बराबर हो या अंतः कोणों का योग 180 अंश हो। चलो देखते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या है, ये 120 है, ये पूरा एक सीधी रेखा है, यानी ये पूरा कोण होगा 180 अंश। तो ये 180 में से 120 घटा देंगे, ये आएगा 60 अंश। ये कितना आएगा, 60 अंश। अब देखो यहाँ पे ये 50 अंश है, ये 60 अंश है, ये कोण कैसे हुए, संगत कोण हुए, लेकिन ये बराबर नहीं है, तो हम लिख देंगे कि ये समांतर रेखाएं नहीं है क्योंकि संगत कोण बराबर नहीं है। तो वही हमने लिख दिया है कि यहाँ संगत कोण बराबर नहीं है, अतः रेखाएं एल और एम समांतर नहीं है। दूसरे चित्र पर देखते हैं और वो है हमारा कि यहाँ पे भी देखो दो कोण दिए गए हैं। अब यहाँ पे ये 125 है, पूरा 180 अंश होता है, ये पूरा 180, तो ये कितना होगा, 180 में से 125 घटा देंगे तो 180 माइनस 125, 80 में से 25 घटा दो, 70, 60, 55, तो ये कोण हमारा कितना हुआ, 55 अंश। अब ये कोण कैसे हैं, ये दोनों एकांतर कोण है। कैसे कोण है, एकांतर कोण है और वो आपस में बराबर नहीं है, ठीक है। तो या फिर ये एक पूरी लाइन है तो ये पूरा कोण होगा 180 अंश, ठीक है। और यहाँ पे 125 है तो ये कितना होगा, 180 में से 125 घटा देंगे तो ये होगा हमारा 55 अंश। अब देखो ये भी 60 अंश और ये है 55 अंश, और जबकि कोण है ये संगत कोण, तो ये लाइन जो लिखी है वही यहाँ पे हो जाएगी कि ये संगत कोण आपस में बराबर नहीं है। और पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था अगर संगत कोण बराबर नहीं है तो वो रेखाएं समांतर नहीं है, अगर संगत कोण बराबर है तभी रेखाएं समांतर होंगी। तो यही पूरी चीज़ हम कॉपी करके यहाँ लिख देंगे, क्योंकि संगत कोण बराबर नहीं है अतः रेखाएं समांतर नहीं है, ठीक है। लास्ट वाले चित्र में देखते हैं, यहाँ पे देखो पैंतीस अंश है, ये एक सौ पैंतीस अंश है, वही काम यहाँ पे पूरा कोण होगा 180 अंश, तो यहाँ पे 180 में 135 घटा देंगे तो 180 में 35, 50, 30, 80, 45 अंश बचेगा, ठीक है, 45 अंश और ये है 35 अंश। अब देखो यहाँ पे ये भी कोण इधर है, ये कोण इधर है, यानी ये कोण है संगत कोण जो कि आपस में बराबर नहीं है। तो वही लाइन जो हमने यहाँ पे लिखा था वही यहाँ पे लिख देंगे, चूंकि यहाँ संगत कोण बराबर नहीं है अतः ये रेखाएं एल और एम समांतर नहीं है, सीधी सी बात। तो तीनों चित्रों में संगत कोण बराबर नहीं थे, एकांतर कोण बराबर नहीं थे, इस वजह से ये रेखाएं समांतर नहीं है। तो ये था प्रश्न नंबर एक, और अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो को। तो बच्चों यहाँ पर हमारा दूसरा प्रश्न है कि चित्र में ए बी समांतर है सी डी के, सी डी समांतर है ई एफ के, क्या ए बी समांतर होगा ई एफ के, कारण बताइए। देखो ये कह रहा है प्रश्न कि ये तो हमें दिया है कि ये इसके समांतर है, ए बी समांतर है सी डी के, ये इसके समांतर दिया है और सी डी समांतर दिया है ई एफ के, यानी ये, ये इसके समांतर दिया है। तो पूछ रहा है प्रश्न कि क्या ये और ये आपस में समांतर होंगे। तो देखो ये इसके बराबर दिया है, इसका मतलब ये संगत कोण आपस में बराबर है, लिख देंगे चूंकि दिया है, क्या दिया है, ए बी समांतर सी डी, अतः इसके संगत कोण बराबर होंगे, और संगत कोण क्या है, कोण एक बराबर कोण दो। फिर से दिया है, पुनः दिया है, अब की बार क्या दिया है कि सी डी समांतर है ई एफ के, अतः इन दोनों के संगत कोण बराबर होंगे, यानी दो और तीन बराबर हो गई, कोण दो बराबर कोण तीन। अब यहां से हम निकालेंगे, अब क्या हम करेंगे, ये देखो समीकरण एक और समीकरण दो इसको दे दिया, एक व दो से कोण एक बराबर कोण दो और कोण दो बराबर कोण तीन है तो बराबर कोण तीन हो गया। एक बराबर दो के, दो बराबर तीन के, इसका मतलब क्या हुआ, कोण एक हमारा बराबर होगा कोण तीन के। अब ये देखो कोण एक और कोण तीन बराबर हो गया, इसका मतलब ये जो रेखाएं हैं ये कैसी होंगी, आपस में समांतर होंगी। तो हम लिख देंगे अतः ए बी समांतर है ई एफ के, क्योंकि इनके संगत कोण कोण एक व कोण तीन बराबर है। ठीक है, यही आ गया आंसर, पूरा हमने डिटेल में इसको लिख दिया है। तो ये था प्रश्न नंबर दो, बहुत आसान था, सीधी सी बात है। ये दोनों समांतर थे यानी ये दोनों कोण बराबर है, ये दोनों समांतर थे यानी ये दोनों कोण बराबर है, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, इसका मतलब ये इसके बराबर, अब ये दोनों बराबर हो गए, इसका मतलब ये दोनों भी समांतर हो गए। ठीक है, तो अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पर, और वो है हमारा कि चित्र में कोण एक और कोण दो समान है, कारण बताइए जिससे ये सिद्ध हो सके कि एल और एम समांतर है। बहुत आसान प्रश्न है, ये दोनों कोण बराबर हैं तो हम लिख देंगे यहाँ पे सीधा सा, क्योंकि कोण एक व कोण दो रेखाओं एल व एम के संगत कोण हैं और समान हैं, अतः रेखाएं एल व एम आपस में समांतर होंगी। गणित की भाषा में अगर लिखें कोण एक बराबर कोण दो संगत कोण, इसका मतलब ये हुआ कि एल समांतर हुआ एम के, यही आ गया आंसर। तो ये था प्रश्न नंबर तीन और इसी के साथ ये exercise 9c हमारी कंप्लीट होती है। I hope कि आपको ये एक्सरसाइज बहुत मज़ेदार लगी होगी और बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल पर अगर पहली बार है तो इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।